आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि निर्ने को इंगलिश में क्या आ जाता है तो जो भी हम निर्ने लेते हैं उसको इंगलिश में हम बोलते हैं decision D-E-C-I-S-I-O-N निर्ने यानि की इंगलिश में decision example math poor निर्ने निर्ना एक सोच की आउ सकता है making important decision requires critical thinking तो ऐसी वीडियो अगर आप डेली देखना चाते हो तो हमाई चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि हम डेली अपने चैनल उपर 5-6 ऐसी वीडियो अपलोड करते हैं तो अगर आप इंगलिश सीखना चाते हैं वर्ड बिनिंग देखना चाते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें